नमस्कार, मेरा नाम प्रकाश है। आप today bihar news देख रहे हैं। बिहार में कोरोना का कहर तेजी से बढ़ते जा रहा है। कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या में तेजी से वृद्धि हो रही है। हम सबसे पहले बात कर लेते हैं बिहार में 24 घंटे के अंदर कोरोना ने कितना कहर बरपा है। तो देखिए, बिहार में 24 घंटे के अंदर 128 कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं। देखिए, लेकिन राहत की खबर यह है कि 40 मरीजों ने कोरोना को हराया है, कोरोना से जंग जीत ली है और वे ठीक होकर घर जा रहे हैं। बिहार में अब कुल आंकड़ों की बात करते हैं तो 1519 मरीज पुर गए हैं कोरोना पॉजिटिव, यानी कि कोरोना पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा 1500 के पार पहुंच गया है। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार ने ये जानकारी दी है। लेकिन हम आपको सबसे जो बड़ा हैरान कर देने वाली जानकारी हम आपको देने जा रहे हैं कोरोना से जुड़ी हुई। देखिए, बाहर से जो प्रवासी मजदूर आए उन्होंने बिहार में कोरोना का कहर बढ़ा दिया है। कोरोना से संक्रमित मरीज आए हैं दूसरे राज्यों से। हम आपको सबसे पहले दिखाते हैं, देखिए आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा बिहार में कितने जांच हुए अब तक कोरोना के। बिहार में अब तक पचास हजार पाँच सौ तिरसठ लोगों की जांच की गई है, यानी कि उनके टेस्ट किए गए हैं कोरोना टेस्ट, जिसमें 1519 व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव मिला, महिलाएं बच्चे भी शामिल हैं। 18/5/2020 को कुल जो जांच हुई है, यानी कल 2007 जांच हुई है। कल कोरोना पॉजिटिव मरीज, यानी कि आज से अभी से 24 घंटे पहले 116 कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले। देखिए, 3 मई के बाद बिहार में सात सौ चौवन ऐसे मजदूर मिले जो दूसरे राज्यों से आए, वे कोरोना के पॉजिटिव पाए गए। आंध्र प्रदेश से 2, छत्तीसगढ़ से 2, गुजरात से 155, हरियाणा से 41, झारखंड से 5, कर्नाटका से 13, केरल से 3, मध्य प्रदेश से 5, Maharastra से एक सौ छिहत्तर, नई Delhi से दो सौ सैंतालीस, पंजाब से 5, राजस्थान से 19, तमिलनाडु से 4, तेलंगाना से 7, उत्तर प्रदेश से 28, पश्चिम बंगाल से 38, चंडीगढ़ से 4। यानी कि बिहार में ये वो मजदूर हैं जो साथ में कोरोना लाए हैं दूसरे राज्यों से। यानी कि Delhi से जो प्रवासी मजदूर आए हैं बिहार, वे सबसे ज़्यादा कोरोना साथ में लाए हैं। कोरोना पॉजिटिव सबसे ज़्यादा पाए गए हैं Delhi से आए हुए मजदूर। उसके बाद दूसरे नंबर पर है Maharastra और तीसरे नंबर पे गुजरात। तो बिहार में अब कुल कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या 1519 हो गई है। 24 घंटे के अंदर 128 कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं। 3 मई के बाद सात चौंतीस प्रवासी मजदूर कोरोना के चपेट में हैं जो बिहार लौटे हैं। लगातार today Bihar news पर अपडेट जारी है, आप today Bihar news के साथ जुड़े रहें। अगर यूट्यूब पर अभी तक आपने today Bihar news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। अगर फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो पेज लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।